अपने आधार का enrollment number जानने के लिए सबसे पहले कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे my Aadhaar dot U I D A I dot gov dot in. ये सर्च करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का welcome to my आधार, तो इस पेज को ऊपर करेंगे और ऊपर करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं retrieve E I D Aadhaar number, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे enrollment ID है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे क्योंकि आपको enrollment ID पता करना है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद जो आधार कार्ड में आपका नाम है वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है वो आपको यहाँ पे इंटर करना है। इसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी को आप छोड़ सकते हैं, वो ऑप्शनल है। और ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस कैप्चा को इस बॉक्स में आपको इंटर करना है। इसके बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है और ऐसा करने के बाद ओटीपी जनरेट सक्सेसफुल हो चुका है और आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उसमें एक ओटीपी आएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी आ चुका है। वही ओटीपी इस बॉक्स में इंटर करना है। ओटीपी देने के बाद यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं योर enrollment ID यानी कि ईआईडी, तो यहाँ पे आपका देखिए आ चुका है। तो ये आपको जो है ये enrollment ID है जो कि मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ हाईलाइट करके, ये enrollment ID है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं is sent to your register mobile number, तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे भी आपका यहाँ पे भेजा गया है। तो चलिए हम यहाँ पे दिखाते हैं आपको, मैसेज ओपन कर लेते हैं और करने के बाद आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आधार की तरफ से एक मैसेज आया होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे enrollment ID आ चुका है। इससे आप आधार कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं ये enrollment ID से। तो अगर आप आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं इस तरह से आप enrollment ID पता कर सकते हैं, इससे आधार कार्ड भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि enrollment ID से आधार कार्ड कैसे डाउनलोड किया जाता है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जाके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से enrollment ID यानी कि ईआईडी नंबर इसी को कहते हैं, आप पता कर सकते हैं।